प्रधानमंत्री जी सर प्रणाम सर।
Mohiuddin जी नमस्ते।
नमस्ते सर, मान्यवर प्रधानमंत्री जी नमस्ते सर।
तो Mohiuddin गारू,
बोलो सर, बोलो सर।
हाँ बताइए Mohiuddin जी आप कैसे हैं? जरा आपके बारे में मैं जानना चाहता हूँ और PACS के बारे में भी कुछ बताइए।
सर मैं अच्छा, मैं अच्छा हूँ सर। मैं Andhra andhrapradesh राज्य का नंद्याला जिला का पगड़ियाला में प्राथमिक खेती सहकारी संस्था में काम कर रहा हूँ सर। हमारी संस्था एक 1921 में प्रारंभ की गई सर। ये 102 साल की संस्था है सर। अब तक ये संस्था में, हाँ सर, 102 साल की संस्था है।
अच्छा।
अब तक ये संस्था को कोई भी गोदाम, किसान भाइयों के लिए कोई भी गोदाम नहीं सर। आपकी सरकार आए आने के बाद आप agriculture infrastructure fund के जरिए नाबार्ड कुदन से में 3 करोड़ 15 लाख रुपए मिले सर। इसी से हम 5 गोदाम बनाने के निर्णय लिए सर। इसमें 3 गोदाम पूरा किए सर, बाकी 2 कम से कम समय में पूरा होगा सर। इन 3 गोदामों को हमें WDRA के में रजिस्टर किए। इससे जो किसान भाई हमारे गोदाम में फसल रखता है उस किसान को हम electronic negotiable warehouse receipt system दिएंगे सर। इससे जो किसान भाई हमारे पास फसल रखेगा वो किसान भाई को बैंकों की द्वारा कम से कम ब्याज में लोन लिए सर। इससे किसान भाई जब अपनी फसल को अच्छे भाव मिलेंगे तब अपने फसल को बेच सकते हैं सर। और मल्टीपर्पज फैसिलिटी सेंटर के द्वारा आपकी सरकार के मदद से गोदामों के पास ही हमें ऑनलाइन के थ्रू किसान भाइयों की फसल को emandi, e-NAM में और लोकल मार्केट्स में सीधा बेच सकते हैं सर। इससे दलाली व्यवस्था, दलाल व्यवस्था पूरा चल जाएगा सर। हमारे गोदाम के पास फसल सुखाने की सुविधा भी दी जाएगी सर। हमारे गोदाम के पास ही पीएच मीटर और वेइंग मशीन्स भी रखी सर। इससे किसान भाइयों को फ्री में हमें उसकी फसल की जांच के लिए पूरा फैसिलिटीज रखे सर। हमारे किसान भाइयों
Mohiuddin गारू, आपके इसमें कितने किसान PACS में जुड़े हुए हैं?
सर बोलो सर। सर इसमें हमारे सहकारी संस्था में 5600 सभ्य है सर। इसमें महिला भी है सर और आ, आ, किसान भाई है और छोटे व्यापारी भी है सर। छोटे व्यापारियों के लिए हमें जेएलजी लोन्स के द्वारा 25 से पचास हजार रुपये देते सर, लोन देते।
देखिए, मैं एक तो आपके इस क्षेत्र के किसान भाई बहनों को विशेष रूप से प्रणाम करता हूँ, क्योंकि सबने मिलकर के 100 साल से भी ज़्यादा इतने बड़े काम को चलाया है।
उनके यस सर।
तो आपके जब 100 साल हुए तो इसको बड़ा उत्सव मनाया था कि नहीं मनाया था?
छोटा उत्सव मनाया सर। आपकी सरकार आई हुआ सर, जरा अच्छा ये मिला सर।
हाँ,
आपकी सरकार आई हुआ सर, सोसाइटी को अच्छा फंड्स मिले, नाबार्ड कुदन से गोडाउन्स मिले। अब मेरे
क्योंकि दे, देश में लोगों को पता चलना चाहिए कि कुछ किसान इतने जागरूक हैं कि 100-100 साल से ये कोऑपरेटिव मूवमेंट चला रहे हैं। अच्छा Mohiuddin गारू, आपको Agri Infra Fund की जानकारी कैसे मिली?
बोलो सर।
इस स्कीम से आप लोगों को कैसे लाभ पहुंचा रहे हैं?
सर हमको सर हमको इसकी जानकारी आपको कोऑपरेटिव बैंक हमारे डीसीसीबी कुदन से और कोऑपरेटिव रजिस्ट्रार कुदन से मिली सर। उनकी बहुत हेल्प करे सर इसमें। वही हमको इंफ्रा agriculture इंफ्रास्ट्रक्चर में पैसे तीन करोड़ आने के लिए वही खुशी करे सर, बहुत खुशी करे। इससे ये तीन करोड़ से हमें किसान भाई ज्यादा से ज्यादा अपनी फसल कम दामों में बेच रही सर। क्यों बोल तो छोटे किसान भाई अपनी फसल को घर में रख ले सकते नहीं सर। एंड then आपको उन वो छोटे किसान भाइयों को फसल बेचे पासा दो में फसल डालने के लिए पैसे चाहिए सर। इसलिए किसान भाई अपनी फसल को दाम नहीं को तो बेच देती हैं सर। ये सोचकर हमारी संस्था ने हमें क्या किया बोलते ये पांच गोदाम बनाने के निर्णय लिए सर। हमारी संस्था के नीचे पांच गांव आएंगे सर, पांच गांव में पांच गोदाम बनाए सर हमें। इससे हर किसान भाई इससे लाभ उठा सकता है सर। ये ये
अच्छा Mohiuddin गारू, अब ये बताइए कि पिछले 10 साल में, क्योंकि ये तो 100 साल पुरानी संस्था है आपकी, 10 साल में किस तरह से सरकारी योजनाओं का लाभ मिलने में से आपके और, और किसानों के जीवन में बदलाव आया?
सर दस सालों में हमें सीएससी सेंटर भी चला रही हैं सर, हमें सीएससी सेंटर चला रही हैं, किसान समृद्धि केंद्र भी चला रही हैं सर। किसान भाइयों को खाद दे रही है, पेस्टिसाइड दे रही हैं सर, सीड भी दे रही है। नाबार्ड कुदन से हमें मल्टी सर्विस सेंटर के नीचे लोन लेके किसान भाइयों को पानी रखने के लिए पानी रखने के लिए लिंक पाइप्स रेंट देते सर, डेली वेज रेंट देते सर। इससे जब पानी नहीं हैगा, जब किसान भाई ये पाइप्स यूज कर को पानी रख सकते सर। बाद में हमें किसान भाइयों को किसान क्रेडिट कार्ड भी देते सर, क्रॉप लोन्स देते। किसान भाइयों को शीप डायरी दूध के लिए बाद में पोल्ट्री देते सर, ये लोन्स पूरे देते, लैंड डेवलपमेंट लोन्स भी देते सर किसान भाइयों को, ट्रैक्टर वगैरह लोन्स पूरे किसान भाइयों को हमें देते सर। हमारे किसान भाइयों को जो चाहिए ये अनाज आए हुआ सा बारिश पड़ते टाइम में अनाज भीगे रहे इसका टारपालिन्स भी बेचे सर हमारे किसान भाइयों को।
अच्छा Mohiuddin गारू, अभी जो हमने एफपीओ की योजना चला रहे हैं,
बोलो सर। हाँ सर,
तो आपके इलाके में एफपीओ का कोई काम चलता है?
चलता है सर, किसान एफपीओ का नहीं दूसरा एफपीओ का चल रहा है सर।
अच्छा, और उसमें वैल्यू एडिशन करने का काम, प्रोसेस करने का काम, पैकेजिंग का काम, ब्रांडिंग का काम, ये सब हो रहा है?
हो रहा है सर। हमारे सोसाइटी में भी प्रोसेसिंग चल रही है सर। हमें हमारे सोसाइटी को से भी किसान भाइयों के अनाज को हमें प्रोसेस करके direct to selling to the customer बेच रही है sir, direct to customer selling to the customer बेच रही है सर।
अच्छा, अभी जो देश में नेचुरल फार्मिंग का जोर बढ़ रहा है, प्राकृतिक खेती का, कोई केमिकल फर्टिलाइजर नहीं डालना, क्या आपकी तरफ उस दिशा में आपके सब मेंबर में वो बात पहुंचती है, करते हैं कोई?
हमें हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, करते हैं सर। हमारे इसमें हमें हमारे किसान समृद्धि योजना में ये नैनो यूरिया बेच रही है सर, नैनो डीएपी बेच रही, नैनो यूरिया जो किसान लेगा उनको इफ्को के तरफ से हमें फ्री ड्रोन्स भी करा रही सर, फ्री स्प्रेइंग करा रही जो किसान भाई।
लेकिन ने, नैनो में Mohiuddin एक बड़ी मुसीबत आई है। मैंने देखा है कि लोगों का स्वभाव है कि चाय में चीनी डाली हुई है, मीठी चाय है, फिर भी दो चम्मच चीनी डाल देते हैं।
हाँ सर।
तो ये किसान पहले जितने बोरे फर्टिलाइजर डालता था वो तो बंद करता नहीं है, और ऊपर से फिर नैनो फर्टिलाइजर डाल रहा है। तो ये तो धरती माता का यानी मौत भूल जाएगा। दो में से एक ही उपयोग करना चाहिए। या तो आप नैनो लेना चाहते हैं तो फिर पुराना जितना वो बंद करना पड़ेगा, वरना तो जमीन बहुत बर्बाद हो जाएगी। या तो नैनो का उपयोग करिए या तो आप जो पहले वाले खर फर्टिलाइजर। तो ये लोगों को समझ आ रहा है?
सर महीना महीना हमारे पास मीटिंग्स रखते सर, इफ्को इफ्को के तरफ से, बाद में एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की तरफ से मीटिंग्स रखो, हमें हर किसान भाई को जागरूक कर रही है सर। अभी चल रहा है अभी एंड then किसान भाइयों को हमें सॉइल टेस्टिंग कराते sir. Every month April May June में सॉइल टेस्टिंग कराते सर. हेल्थ कार्ड्स देते सर उनको. उसके बहुत से किसान नियर ऑफ एक हमें thousand to fifteen thousand hundred number thousand to fifteen hundred numbers को कन्वर्ट कराई सर. बहुत कम चल रहा है सर. फर्टिलाइजर को बहुत कम।
लेकिन ये ये बात आपके इलाके के सभी किसानों से मैं प्रार्थना करता हूँ और देश भर के किसान जो मुझे सुन रहे हैं उन सबको मैं हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूँ कि मेहरबानी करके दोनों मत डालिए और हो सके अगर नैनो मिल जाता है तो नैनो से ही चला लीजिए। वो पहले एक बोरा भरा फर्टिलाइजर डालते थे, एक छोटी बोतल का नैनो अब काम कर देता है। ये बहुत बड़ा काम हुआ है हमारे देश में और हमारे किसानों ने उसका फायदा लेना चाहिए। लेकिन डबल कर दिया तो फिर ये हमारी धरती माता, उसका सांस बचेगा ही नहीं, हमारा कोई काम की नहीं रहेगी। मा, ये माता से हमें कुछ नहीं मिलेगा बाद में। अच्छा Mohiuddin जी, जब सरकार सबका साथ सबका विकास की भावना से काम करती है तो आप देख रहे हैं कि कैसे योजनाएं आखिरी व्यक्ति तक पहुंचती हैं, गरीब से गरीब तक पहुंचती हैं, खेत खलिहान तक पहुंचती हैं और सबको लाभ होता है। और मेरी तो कोशिश है कि चलो इसमें भी कोई रह गया है तो मोदी की गारंटी वाली गाड़ी भगाओ भाई, जहां भी है लोगों के पास जाओ। और मैं सबके सरकार के लोगों को गांव-गांव भेज रहा हूं। इसी के तहत ये विकास यात्रा वाली गाड़ी आपके पास पहुंची है। मुझे खुशी है कि आप लोगों ने Agri Infra Fund के माध्यम से इतना बड़ा काम किया है। ये न सिर्फ PACS की आर्थिक क्षमता को बढ़ाएगा बल्कि किसानों का भी लाभ पहुंचाएगा। हमारी सरकार PACS के लिए, विकास के लिए हर संभव कार्य कर रही है। केंद्र सरकार द्वारा पूरे कोऑपरेटिव क्षेत्र को बल देने के लिए हमने बिल्कुल कोऑपरेटिव का नया मंत्रालय बनाया, नई नीतियां बनाई और PACS के द्वारा अब जगह-जगह नई स्टोरेज फैसिलिटी भी तैयार करने का काम शुरू किया है। दो लाख भंडारण godown storage capacity बनाने का सोचा है मैंने। चलिए, मुझे अच्छा लगा आपके साथ माताएं बहनें भी बहुत बैठी हैं, उनको भी मेरा प्रणाम। मेरी आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं।